किसी को आइडिया है what is electrical resistance? हम्म, विशाल आ गया। चलो, बिजली को रोकता हो, कैसे रोकेगा? ऐसे मत आओ, टच करके। चलो बढ़िया है। और किसी का जवाब? सब कोई अपना अपना थॉट रखो ना, क्या होता है ना कि गलत सही जो भी बोलोगे तो उससे ना सही बोलने का, सही समझने का एक प्रवृत्ति यानी कि एक टेंडेंसी डेवलप होता है। तो हम लोग को कोई हड़बड़ी थोड़े है कि हमारे पास एक महीना समय है सब कुछ पढ़ लेना है। समझ कर पढ़ते हुए, फील करते हुए आगे बढ़ना है, ठीक है। तो इसलिए हम पूछते हैं, बताओ इलेक्ट्रिकल, अ, जो resistance होता है, हमको तो बताना ही है, काम है पढ़ाना, हम तो पढ़ाई भी करेंगे। हम्म, ठीक है। आनंद, आनंद नहीं बोलेगा ना। चलो अब हमारा भी अब सुनो, अब इलेक्ट्रिकल resistance क्या होता है इसको समझते हैं। इलेक्ट्रिकल resistance बोलना चाहिए, बोलने से क्रिएटिविटी बढ़ता है और जिज्ञासा जो होता है, क्यूरियोसिटी और बढ़ता है, ठीक है। तो देखो इलेक्ट्रिकल एक टर्म है इलेक्ट्रॉन से है, और जैसे कि हम लोग हमेशा देखते आ रहे हैं, ये जो इलेक्ट्रॉन है ये फ्लो कहाँ करता है, तो कोई भी कंडक्टर में, ठीक है, ठीक, जैसे इलेक्ट्रॉन है ऐसे मूव करेगा, ठीक, और ऐसे निकल जाएगा, ठीक। अब देखो कि जनरली सब किसी ने नाइन्थ पास किया है तो उसमें पढ़ा होगा एटॉमिक स्ट्रक्चर। अब देखो एटॉमिक स्ट्रक्चर में क्या होता है कि एक प्रोटॉन, डिफरेंट ऑर्बिट्स। अब देखो, अब ये जो इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है तो ये क्या है, कंडक्टर है। सपोज मेरे पास कंडक्टर कॉपर का है, ठीक है, और तो ये कॉपर का एक एटम लेते हैं, ठीक है, और उसमें क्या है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स भी होता है दो पीस। तो क्या है कि हमारे जो ये कॉपर है ऐसे बना होगा, एटम मिल मिलकर जुड़कर, बना होगा। एक मान लो एक बहुत पतला तार है, ठीक है, ये हर एक एटम है, ठीक, न्यूक्लियस है एटम के जहाँ प्रोटॉन है, पॉजिटिव चार्ज है। अब देखो पॉजिटिव चार्ज तो फ्लो नहीं करता है क्योंकि ये हेवी होता है और सेंटर में होता है, इट कैन नॉट फ्लो। फ्री क्या होता है, इलेक्ट्रॉन। तो जैसे ही हम लोग फोर्स देते हैं यानी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं तो डेवलप हो जाता है पोटेंशियल डिफरेंस, एक हाई एक लो, जिसका वजह से क्या होता है, हाई और लो होने से इलेक्ट्रिसिटी क्या होता है, फ्लो करने लगता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिसिटी जब फ्लो करता है तो जैसे इस केस में हाई लो में इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट तो इधर होगा और इलेक्ट्रिसिटी का डायरेक्शन इधर होगा, ठीक है। तो हम बता रहे हैं इलेक्ट्रिकल resistance. तो इस केस में जब इलेक्ट्रॉन यहाँ से मूव करना स्टार्ट करेगा तो देखो इसके रास्ते में ये जो कंडक्टर है, इस कंडक्टर में बहुत सारे, अगर सबसे प्योर है तो हम सबसे प्योर वाले बात कर रहे हैं, जो जो कंडक्टर सबसे प्योर है, जैसे आयरन से बना है तो केवल आयरन हो, प्योर आयरन। अगर एल्युमिनियम से बना है तो प्योर एल्युमिनियम, कॉपर से बना है तो प्योर कॉपर। उस केस में क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन चलना शुरू होगा ऐसे, क्योंकि हाई पर होता है पॉजिटिव और लो पर होता है निगेटिव, और पॉजिटिव हाई होता है तो पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन को खींचता है अपने तरफ, और ये करंट का डायरेक्शन हुआ हमारा। अब ये इलेक्ट्रॉन है इधर आता है तो आने के समय ये होता है, ये एटम जो एटम ले रहे हैं इसके न्यूक्लियस से क्या होता है, टकराता है, ठीक है। फिर क्या होता है, ये रास्ता अपना भटक जाता है। फिर electricity continue potential difference create किए हुआ है, तो ये जो कंडक्टर है इसके कारण इलेक्ट्रॉन क्या हुआ, यहाँ पे ऑलरेडी हम लोग प्रोड्यूस किए हुए हाई पोटेंशियल और लो पोटेंशियल, जिसके वजह से क्या है, इलेक्ट्रॉन अभी भी ये पॉजिटिव की ओर अट्रैक्टेड है। और फाइनली ऐसे सोचो इलेक्ट्रॉन क्या हुआ, ऐसे चलना शुरू किया ऐसे, कुछ देर के बाद टकराकर हो गया ऐसे, कुछ देर के बाद टकराकर आया ऐसे, ठीक है, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, फाइनली ये निकल जाता है। चलना शुरू किया इधर से, ठीक, और ये हो गया पॉजिटिव टर्मिनल और निगेटिव टर्मिनल, बैटरी का एक हिस्सा हो गया, एक दूसरा हिस्सा ये, ठीक है। तो ऐसे हम लोग देखते हैं। तो क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन टकरा के फाइनली बाहर आ गया, ठीक है। तो इसके अंदर में बहुत सारे क्या है, इलेक्ट्रिकल डिस्टरबेंस होता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन को मूव करने में काफी सारा डिस्टर्ब हुआ है, इसी को हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रिकल resistance, और दूसरे लैंग्वेज में बोलते हैं इलेक्ट्रिकल इसको बोलते हैं डिस्टरबेंस, ठीक है। तो जो भी इलेक्ट्रिकल डिस्टरबेंस आया, वही इलेक्ट्रिकल डिस्टरबेंस ही उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको इलेक्ट्रिकल resistance. ठीक है, यानी इलेक्ट्रॉन को फ्लो होने में जितने सारे डिस्टरबेंस आए हैं ड्यू टू क्या, इसके पॉजिटिव चार्ज। अब कभी-कभी होता क्या है, ड्यू टू क्या है, यहाँ पे एटम है, एटम से टकरा रहा है, पॉजिटिव चार्ज से टकरा रहा है, इसके न्यूक्लियस से टकरा रहा है। कभी-कभी ये होता है हम लोग प्योर मेटल इस्तेमाल नहीं करते हैं, उसमें क्या करते हैं हम लोग इंप्योरिटीज मिला देते हैं। तो क्या होता है कि अब ये इलेक्ट्रॉन फ्लो करेगा तो वो इलेक्ट्रॉन इसमें इंप्योरिटीज जो मिलाए हैं, कार्बन इंप्योरिटीज मिलाते हैं कोई कोई वायर को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, कार्बन एज ए इंप्योरिटी मिलाते हैं, तो उस केस में क्या होता है वो किससे टकराता है, तो इसके अंदर जो भी इंप्योरिटीज है उससे टकराता है। और इलेक्ट्रॉन जो बाहर निकलने का जो टाइमिंग है, पहले सोचो टी टाइम में इस एंड से निकल जाता था बाहर इलेक्ट्रॉन, अब T plus one, T plus one second में, या ऐसे सोचो कि पहले हर सेकेंड में सम अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन निकलता था, suppose ten to the power five electron per second निकलता था, ठीक है, यानी कि अब इतना इलेक्ट्रॉन एक सेकेंड में निकल रहा है। हम्म, अब क्या हुआ कि इसमें हम लोग मिला दिए इंप्योरिटीज। अब इंप्योरिटीज मिलाए जैसे कि कुछ उसमें कार्बन मिला दिए, सिलिकॉन मिला दिए, तो क्या हुआ कि इसका जो इलेक्ट्रॉन है और ज्यादा टकराया। अब क्या हुआ, ऐसे इधर टकरा कर गया, ऐसे टकराया, फिर ऐसे टकराया, फिर ऐसे टकराया। अब इसमें जो है ना, जो डिस्टरबेंस ज्यादा हो जाता है, जिसके वजह से है ना इधर पहुंचता है बड़ा लेट से, ठीक है, इसलिए कहते हैं ये अच्छा कंडक्टर उतना नहीं है। सो, अब टाइम जो होगा, पहले जो टाइम हो रहा होगा वन सेकेंड, अब वन प्लस टी सेकेंड में पहुंचेगा, ठीक है, कुछ टाइम लग जाता है एक्स्ट्रा। तो फाइनली जो हम लोग इलेक्ट्रिकल resistance कहते हैं, जिसको अदर लैंग्वेज में सिर्फ और सिर्फ resistance भी कहते हैं, ठीक है, तो resistance क्या है, it is the electrical disturbance provide, provided by a conductor and it is different for different metal या कंडक्टर, यानी कि हर कंडक्टर का अलग-अलग उसका क्या है, इलेक्ट्रिकल डिस्टर्बेंस है, उसका अलग-अलग resistance होगा। जैसे कॉपर, एल्युमिनियम, हम लोग मेजरली दो ऐसे क्या यूज करते हैं कंडक्टर, जनरली सिल्वर भी यूज होते हैं पर सिल्वर महंगे हो जाते हैं, तो उसमें भी देखते हैं क्या गुड कंडक्टर है, क्या बैड कंडक्टर है। कॉपर में भी कोई महंगा तार आता है, कोई सस्ता आता है। तो basis on their impurities they are divided into several types of conductor. अब देखो कि यहाँ पे अलग-अलग टाइप्स के हमारा कंडक्टर है, उसमें क्या है, इलेक्ट्रिकल डिस्टर्बेंस अलग-अलग है, ठीक है। इतना तो जान गए इलेक्ट्रिकल resistance के बारे में। अब हम लोग कुछ समझते हैं इसका यूनिट क्या होगा, ठीक है।
अब देखो इसका यूनिट एक दिए थे जॉर्ज साइमन ओम, ठीक है। तो जो ओम जो साइंटिस्ट थे उसी के आधार पर हम लोग resistance भी देते हैं। Resistance पहले तो इसको डिनोट करते हैं कैपिटल आर से, ठीक है, डिनोटेड बाय कैपिटल आर, और यूनिट हो जाएगा ओम, ओ एच एम, ओम। अब देखो इसको ओमेगा से डिनोट करते हैं, ठीक है। अब देखो एक चीज, ये तो हम लोग यूनिट जान गए। अब इसका छोटा बड़ा यूनिट भी कभी-कभी हम लोग यूज करते हैं, क्या कि हमारे पास है किलो ओम, किलो ओम, तो इसको कैसे लिखेंगे, किलो ओम को ओ एच एम, तो किलो ओम ऐसे लिखेंगे, ठीक है, किलो ओम। अब देखो ओमेगा को और अच्छा से लिखते हैं ऐसे, किलो ओम। अब मान लेते हैं कि और ज्यादा बड़ा लिखना है, ये तो पहला हो गया। किलो का मतलब क्या होता है, ten to the power three, और ओम का साइन ऐसे। अब सेकेंड नंबर में हम लेते हैं अगर दूसरा, जैसे मेगा, फिर लेते हैं कभी गीगा, तो क्या होता है resistance हमेशा पॉजिटिव होता है और ज्यादा अमाउंट में होता है, ठीक है, निगेटिव नहीं होता है। तो कम से कम किलो ओम होता है, फिर उसके बाद में मेगा, मेगा ओम, और मेगा का वैल्यू कितना होता है, ten to the power six, और इसको लिखते कैसा है, मेगा ऐसे, मेगा सॉरी कैपिटल एम होता है, मेगा ओम, ठीक है। अब एक और हम लोग गीगा यूज करते हैं, गीगा के लिए हम लोग ten to the power nine use करते हैं। गीगा, इसको तो स्मॉल एम से ही लिखेंगे, mega M, symbol capital M से, किलो को कैपिटल के से, और इसको गीगा ओम। अब इसको जी और ओमेगा, गीगा का value ten to the power nine होता है, ठीक है। तो ये तो हमारा जनरल यूज हो गया, इसे मैथमेटिक्स से है, और हम लोग को यही समझना था इलेक्ट्रिकल resistance और इसका यूनिट सिंबल, हम लोग इसी का इस्तेमाल करेंगे। अब इलेक्ट्रिकल जो हम लोग बताए थे पिछले क्लास में, इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है, वन एम्पियर क्या होता है, आज उसका हम इस्तेमाल करेंगे। इलेक्ट्रिकल resistance भी निकलवाएंगे, कुछ न्यूमेरिकल करेंगे, ठीक है।